हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और अभी देखिए टाइम हो रहा है साढ़े ग्यारह बज रहे हैं, तो अभी से मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। वीडियो थोड़ा सा शूट कर लेती हूँ। और मार्केट से तो मैं ज़्यादा कुछ लेके नहीं आई थी क्योंकि मैंने आप सभी के साथ ज़्यादा कुछ शेयर किया ही नहीं था। थोड़ी बहुत चीज़ें लेके आई थी छोटी मोटी, वैसे मुझे ज़्यादा कुछ ज़रूरत नहीं था। देखिए इस तरीके से कलरफुल वाली बिंदियाँ, और मैंने एक क्लेचर लगा रखा है जो भी इस टाइम पे वो क्लेचर, छोटी छोटी चीज़ें थी। और इन लोगों की कैप शायद आपने देखी कि नहीं देखी, देखिए इस तरीके से कैप थी क्योंकि यही सबसे ज़्यादा ज़रूरी थी, बच्चों के पास कैप नहीं थी ना। ये और एक ये और लेगी सॉक्स, ऐसी छोटी मोटी चीज़ें मैं लेके आई थी। और अभी चली बनाऊंगी खाना। और सुबह का काम सारा हो चुका है, जो एक मतलब झाड़ू पोछा जो सारे काम होते हैं। और ये देखिए ये पर्स को लेके खेलने में लगी हुई है, इनको पर्स चाहिए खेलने के लिए। और टाइम भी साढ़े ग्यारह होने वाला रहा है, नाश्ता वगैरह सारा हो चुका है। और अभी देखिए यहाँ पे काट के रखी है मैंने लौकी, लौकी बनाऊंगी, लेकिन लौकी की सब्जी आप सभी के साथ शेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि <laughs> पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। मैं बनाऊंगी भुजिया, तो उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। और इसमें रखी है आटा थोड़ा सा रखा है क्योंकि सुबह इन्होंने पराठे खाए थे नाश्ते में, तो इस वजह से फिर थोड़ा सा आटा बच गया था। और यहाँ पे देखिए चना दाल भिगोई थी लौकी के लिए, लेकिन आज ये मना कर दिए कि चना दाल नहीं डालनी है लौकी में, बिना चना बेसी बनानी है। और आज मुझे क्या काम करना है, मुझे ये काम करना है। देखिए मेरी गैस ना, अभी आपको एक मिनट चालू करके दिखाती हूँ, बैक कैमरे से दिखाती हूँ आपको। ये देख सकते हैं फुल पे ये कितनी चल रही है गैस, मतलब ये बहुत टाइट घूम रहा है, घूम भी नहीं रहा। और जैसे मैं इसको धीमी करूंगी ये देखिए भुज जाएगी। इसमें कुछ कचरा आया हुआ है, कुछ खराब है, इस वजह से आज मुझे इसको खोल के देखूंगी, इसको साफ करूंगी। कभी कभी ना दो चूल्हों की जरूरत पड़ जाती है काम करने के लिए, तो इस वजह से। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर किया करें और मुझे कमेंट करके बताया करें आपको वीडियो कैसे लगते हैं, तभी मैं आगे थोड़ा सा और मोटिवेट हो पाऊँगी, थोड़ा सा और मैं कोशिश कर पाऊँगी नए नए वीडियो आप सभी के लिए लाने के लिए। क्या कर रही हो, पैसे गिन रही हो?
हाँ।
जानती हो क्या पैसे कितने का है ये? पैसों में अभी कुछ नहीं जानती है कि कितने का है पैसे। इनको बस सामान से <laughs> मतलब होता है, इनको खाने पीने की चीज़ें मिल जाए। और थोड़ी सी ना ठंड हो रखी है तो मैंने स्वेटर डाल लिया नहाने के बाद। बाहर तो देखिए अभी तो अच्छी खासी धूप निकल रही है, यहाँ से आपको दिख रही होगी, लेकिन अभी बाहर बैठने का टाइम नहीं है। थोड़ा सा बैठिए धूप में तब तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन आजकल सच में बहुत ज़्यादा ठंड हो रखी है। आप सभी बताइएगा कैसी ठंड हो रखी है आपके यहाँ। तो चलिए फटाफट से काम को कर लेती हूँ, बातें बहुत हो गई। और ये जा चुके हैं अपना ऑफिस, अभी दोपहर को ही आएंगे, नाश्ता वास्ता करके गए थे।
और ये देखिए, ये हेलीकॉप्टर लेके आई थी ना, अभी इसकी जो चाबी से चलता है, एक ही दिन में इन लोगों ने ये चाबी ख़राब कर दी, इसकी चाबी बिल्कुल काम नहीं कर रही है, अब ये बस ऐसे ही चलता है, बस एक ही दिन में ख़राब कर चुके हैं ये लोग। और क्ले वाला लेके आई थी गेम तो देखिए क्ले वाले गेम में भी बनाना तो कुछ आता नहीं है, लेकिन काफ़ी सारे क्ले ख़राब कर दिए हैं, ये रहे इसके शेप्स हैं साथ में। बस एक एक या दो दिन चलते हैं इन लोगों के खिलौने आने के बाद, दूसरे दिन वो ख़त्म ही हो जाते हैं, चाहे कैसा भी खिलौना हो। और ये देखिए, ये गिफ्ट ना इनको मिला था, देखती हूँ खोल के इसमें क्या है। अभी आप सभी के साथ दो दिन से रखा है, मैंने देखा नहीं खोल के इसमें क्या है तो अभी आप सभी के साथ देखती हूँ इसमें क्या है। तो घर में कोई गिफ्ट हो और बच्चों से फिर इंतज़ार नहीं होता है कि गिफ्ट पता नहीं क्या होगा, उन्हें लगता है कि शायद कोई खिलौने हो, कुछ हो तो बस इन लोगों को बहुत जल्दी लग रही थी और पता नहीं इनको मिला है, ये किस चीज़ का मिला है, मुझे नहीं पता। तो बस अभी खोल लेते हैं हम गिफ्ट को और इसमें क्या था वो आप लोग भी देख लीजिए। इसमें ना कांच वाले जो गिलास आते हैं, बोरो ये वाले। बोरोसिल वाले, ये वाले गिलास थे। वैसे मेरे पास एक जोड़ी पहले से <laughs> और रखी है, पर चलो कोई नहीं, और भी आगे देखिए ये इस तरीके के। और यहाँ पे अभी मैं आ गई हूँ अपनी जो मैंने आप सभी से बताया था, किचन में अपना मुझे ये सही करना था और मुझे ना मैंने अभी खाना, खाने में क्या मतलब जो सब्ज़ी थी वो बना के रख दी है, क्योंकि फिर सब्ज़ी इसमें भी टाइम लग जाएगा ऐसी सारी चीज़ें करने में। और ऐसे काम ना मैं कभी कभी अपने आप से खुद से कर लेती हूँ, क्योंकि हस्बैंड की ऐसी जॉब है, ऐसी नौकरी है जो कि उतने आराम की तो नहीं है कि हर टाइम उनको टाइम रहता हो या फिर नाइन टू फाइव वाली जॉब है तो ऐसा तो कुछ नहीं है। आप सभी जानते हैं कि उनकी जॉब कैसी है। तो ये सारी छोटी छोटी चीज़ें जो अगर जहाँ तक मैं कर सकती हूँ वहाँ तक वो चीज़ें मैं कर लेती हूँ, मैं उनके लिए नहीं रखती हूँ कि ये आएँगे तो यही करेंगे। और ये सारी प्रॉब्लम ना हम सब लेडीज़ों को होती रहती हैं, हाउस वाइफ जो होती हैं, क्योंकि गैस वाली प्रॉब्लम और ये मुझे सही करना आता है। तो बस देखिए मैंने इसको सारा खोल लिया है, पूरा ताम झाम इसका, और ये ना ऐसे खुल नहीं रहा था तो फिर मुझे प्लास लेके आना पड़ा इसके लिए। और एक चूल्हे में कमी थी तो मैं सोची एक से खुल जाएगा, लेकिन नहीं, फिर वो पूरी पाइप खोलनी थी तो दोनों को ही खोलना पड़ेगा। तो इस वजह से फिर मैं इसको भी खोल ले रही हूँ। और पता नहीं क्या कचरा आ जाता है या क्या पता नहीं, बहुत कम चल रही थी, आपने देखी थी, लेकिन देखिए अभी मैं आपको सही करने के बाद भी दिखाऊँगी। ये अभी ठीक ठाक मतलब अच्छे से जल रही है। और जो मैंने लास्ट वीडियो डाला उस पर आप सभी ने बहुत अच्छे अच्छे कमेंट किए। और कुछ लोग यहाँ के लोकल भी हैं जो मुझे देखते हैं, जो रांची से हैं, रामगढ़ से हैं, जो आसपास से मतलब आप लोगों के कमेंट आए। तो सच में मुझे आप लोगों के कमेंट पढ़ के बहुत अच्छा लगता है, बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो ये देखिए, ये है ना बस यहीं कचरा होता है और कहीं नहीं, जहाँ मैं पिन डाल रही हूँ, पिन डाल के, क्योंकि ये छोटा सा यहाँ पे बहुत बारीक सा छेद होता है इसके लिए। तो जिस तरीके से ना मैंने पूरा खोला था उसी तरीके से वापस मैं इसको पूरा कस दूँगी। <laughs> और आप सब अगर आपके पास आता है ये खोलना कसना तो ट्राई करना, उल्टा सीधा मत कर लेना मुझे देख करके। तो लेकिन हाँ, ऐसी छोटी छोटी चीज़ें हम अपने आप से कर सकते हैं, कोई और नहीं तो।
तो जैसे मैंने इसको खोला था सेम उसी तरीके से मैं इसको अभी कस देती हूँ और फिर देखती हूँ, शायद मुझे लग रहा है अभी काफ़ी सही हो गया होगा, क्योंकि एक दो बार मैं पहले भी ऐसे कर चुकी हूँ, फ़र्स्ट बार नहीं कर रही हूँ क्योंकि कचरा आ जाता है तो फिर ये चलने में भी बहुत दिक्कत देती है और गैस अच्छे से जलती भी नहीं है। तो बस मैंने सारा देखिए सब कुछ कस दिया है और अभी मैं आपको इसको जला करके दिखाती हूँ। ये देखिए, अभी आपने पहले भी देखा होगा कि ये कितना जल रहा था, उतना अब मैकेनिक तो नहीं हूँ कि बिल्कुल सही कर दूँ, लेकिन हाँ फिर भी देखिए काफ़ी हद तक मैंने सही कर लिया। और ये देखिए, ये बनाया मैंने खाना, आ, सिंपल सी लौकी और ये देखिए बूंदी का रायता और रोटी, यही है दोपहर का हमारा सिंपल सा लंच। तो बस अभी ये खाना पीना खा लेंगे और उसके बाद फिर मैं अभी आपको दिन में फिर कोई वीडियो वगैरह नहीं बनाया। ये हो गई अभी शाम, तो जो देखिए मैं मूली लेके आई थी वही मूली है, तो जिनको मैंने धो के बस अच्छे से काट लिया है पत्तियों को, और मतलब पत्तियों की भुजिया बनती है, और मूली को भी साथ में काट लिया और ये सबको अच्छे से धोने के बाद मैं इसमें अब इसको बॉईल करने रख दे रही हूँ। तो मैंने आलू थोड़े से ज़्यादा इसलिए रखे हैं कि मैं बच्चों के लिए पराठे बना दूँगी और एक दो आलू मैं साथ में इसमें भुजिया में भी डाल लूँगी, अच्छे लगते हैं। और इसमें ना जो छिलके वाली मूंग की दाल होती है वो बहुत अच्छी लगती है, तो अगर वो भी डाल सकते हैं, पर इस टाइम पे मेरे पास छिलके वाली नहीं थी तो इस वजह से मैंने नहीं डाली, नहीं तो दाल डाल के भी बहुत अच्छी लगती है। और बस एक दो सीटी में ही हो जाएगी, ज़्यादा कुछ इसको करने की ज़रूरत नहीं है। और बस जब उबलने के बाद अच्छे से उबल गई है तो सबसे बड़ा काम होता है इसका निचोड़ने का, क्योंकि निचोड़ने में इसको थोड़ी सी ताकत मेहनत लगानी पड़ती है। अच्छे से निचोड़ोगे तभी इसमें टेस्ट अच्छा आता है। तो बस मैं अभी इसको अच्छे से टाइट हाथ से दबा दबा के निचोड़ लूँगी। और ये देखिए बस सारी निचोड़ने के बाद मैंने आलू वगैरह भी इसमें बॉय जो मैश कर लिया है एक दो सारे तो नहीं। और बस अभी मैंने आपको दिखाया इसमें मैंने इसमें टमाटर वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है डालने की। और आप सीजनेबल सब्जियाँ ये बहुत अच्छी लगती हैं, मतलब हेल्थ के लिए भी अच्छी रहती हैं और खाने में भी जब कभी कभी बनाओ तो टेस्टी लगती हैं। तो बस मैंने इसके लिए लिया है प्याज, लहसुन और हरी मिर्ची काट के, टमाटर नहीं लिया है। और इसमें मसाले वगैरह भी ज़्यादा नहीं अच्छे लगते हैं, सिंपल से वही जो मसाले होते हैं ना, हल्दी, मिर्ची, नमक, ये सारे लिए डाल के मैं उसमें मिला लूँगी। और ज़्यादा से ज़्यादा बस आप सूखा धनिया डाल लीजिए, इसमें हरे धनिया की भी उतनी ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ये खुद आ, हम वैसे ही हरी सब्ज़ी है इस वजह से, और मुझे नहीं अच्छा लगता स्पेशली मैं अपनी बात करूँ तो हरा धनिया ऐसी चीज़ों में। तो बस मैंने इसमें यहाँ पर पहले तो जब ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है बस जीरा डाला है, हींग डाल सकते हैं आप, डालना है तो, वैसे मैं भूल गई थी डालना। और लहसुन प्याज को डाल दिया। और लहसुन प्याज जब अच्छे से पक जाएँगे तब तक इनको पकने देंगे। और बस अभी इसमें मैंने जो हरी मिर्ची काट के रखी थी वो भी डाल दूँगी। और सिंपल सा बहुत तरी, बहुत सिंपल सा तरीका है, लेकिन खाने में ये बहुत अच्छी लगती है। एक बार अगर आप लोगों ने नहीं बनाई तो आप ट्राई कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो सारे मसाले मैंने उसी में मिला लिए हैं और बस जब ये छौंक अच्छे से पक जाएगा तो मैं इसमें इसको मिला दूँगी और मिक्स करके इसको और धीमी धीमी आंच पे पाँच मिनट, पाँच से दस मिनट पकाना है क्योंकि मसाले अच्छे से पक जाएँ और अच्छे से फ्लेवर इसमें आ जाए। और मैंने ना लहसुन पहले डाला था इसमें क्योंकि लहसुन की खुशबू फिर अच्छी आती है इस वजह से और प्याज मैंने बाद में डाली थी तो बस अभी इसको मिक्स कर दूँगी। और मिक्स करने के बाद फिर मैं इसको पाँच दस मिनट के लिए ढक करके छोड़ दूँगी और इसको पकने दूँगी। और ये देखिए अभी हमारी यहाँ पे भुजिया बन के हो गई है, बहुत अच्छी तैयार। तो बस इस वीडियो को भी मैं यहीं पे एंड कर दूँगी, मिलूँगी नेक्स्ट एक अच्छी सी वीडियो ब्लॉग के साथ में। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, take care.